हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 11 क्लास 3 का बिलो द अर्थ, यानी कि अर्थ के नीचे क्या-क्या चीज़ें होती हैं उन्हें हमें पढ़ना है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है match the definitions to the correct terms, यानी कि जो यहाँ पे डेफिनेशन दे रखी है उन्हें हमें मैच करना है। किससे मैच करना है, तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, दो कॉलम हैं आपके, यहाँ पे आपकी डेफिनेशंस लिखी हुई हैं और इधर आपकी क्या लिखी हुई हैं, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ जिससे आपको और अच्छे से दिखे। चलिए तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए लिखा क्या है, outer most layer of the earth made up of rock, sand, silt and humus. देखिए अर्थ के ऊपर जो सबसे ऊपर की लेयर है वो किससे बनी है? रॉक से बनी है, सैंड से बनी है, सिल्ट से बनी है और साथ ही साथ ह्यूमस से बनी है। तो इसे हम कहते क्या हैं? तो इसे हम कहते हैं सॉइल। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 1 नंबर, ठीक है ना। इसे हम क्या कहते हैं? सॉइल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम 1। अब आते हैं अगले पे, 2 नंबर पे, made of small grains and does not hold water well. देखिए ये बहुत ही छोटे छोटे दानों से बने हुए हैं, लेकिन ये पानी अपने अंदर नहीं रखते या पानी को होल्ड नहीं कर सकते। तो ये कौन है? ये हैं आपके सैंड। कौन है? सैंड। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 2 नंबर। थर्ड नंबर है small pieces of rock mixed with soil. तो जो रॉक होती है, रॉक के इसमें स्मॉल पीसेस को अगर हम सॉइल के साथ मिक्स करते हैं तो उसे हम दोस्तों क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं ग्रेवल। क्या बोलते हैं? ग्रेवल बोलते हैं। तो इसको हम लिखेंगे 3 नंबर पे। ये ग्रेवल की डेफिनेशन है। अब आते हैं 4 नंबर पे, top layer of the soil that we see every day, plants roots are found here. देखिए जो सॉइल आप रोज़ अपनी आंखों से देखते हैं, ठीक है, ठीक है ना, plants roots are found here, उसी सॉइल में क्या होती हैं, जो प्लांट्स की रूट होती हैं, ठीक है। देखिए प्लांट के जो नीचे के भाग होता है उसे रूट सिस्टम कहते हैं, ज़मीन के नीचे जो भी पार्ट होता है उसे रूट सिस्टम कहते हैं, और ज़मीन के ऊपर जो भी चीज़ें होती हैं उसे हम कहते हैं शूट सिस्टम। तो जहाँ पे आपका रूट सिस्टम होता है जिस जगह पे, उसे हम क्या कहते हैं, कौन सी मिट्टी कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं दोस्तों टॉप सॉइल। क्या कहते हैं? टॉप सॉइल। तो यहाँ पे हो जाएगा 4 नंबर, ठीक है। अब आते हैं 5 नंबर पे, tiny particles of soil that holds water well. देखिए ऐसे छोटे पार्टिकल्स जो पानी को बहुत अच्छी तरह अपने अंदर स्टोर करके रखते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तो उन्हें हम कहते हैं क्ले।
क्या कहते हैं? क्ले कहते हैं। अब आते हैं सिक्स नंबर पे, decayed remains of anything that was once alive add nutrients to the soil. देखिए जो डिकेइंग मैटर होते हैं, यानी जैसे आपने आ, ऐसे बायोडिग्रेडेबल ऐसे कचरा जो टाइम के साथ अर्थ से ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना, ऐसी चीज़ों को जब आप फेंक देते हैं तो वो कुछ टाइम तक ज़िंदा रहते हैं, लेकिन वो धीरे धीरे डिग्रेड होके ख़त्म हो जाते हैं। और ये करते क्या है, अगर इनको मिट्टी में मिला दिया जाता है तो मिट्टी के क्या करते हैं, उसमें न्यूट्रिएंट्स ऐड करते हैं और साथ ही साथ उनकी फर्टिलिटी को भी इंक्रीज़ करते हैं। तो ये कौन है? ये हैं आपके ह्यूमस। ये कौन है? आपके ह्यूमस है। तो ह्यूमस पे हो जाएगा नंबर सिक्स। चलिए अब आते हैं सेवन नंबर पे, middle layer of soil made up of many layers of rock. देखते देखिए जो मिडिल लेयर होती है सॉइल की, यानी कि सबसे बीच की, वो बहुत सारे लेयर्स में बनी होती है और साथ ही साथ रॉक की भी बनी होती है। तो ये कौन होती हैं? इन्हें हम कहते हैं सब सॉइल। क्या कहते हैं इन्हें? सब सॉइल। ठीक है, तो ये हो जाएगा सेवन नंबर पे। अब आते हैं एट नंबर पे, bottom layer of soil made up of many layers of rock. तो जो बॉटम यानी कि सबसे नीचे की लेयर होती है मिट्टी की, वो बहुत ही लेयर से बनी होती है, बहुत ज़्यादा लेयर्स होती हैं, लेकिन वो लेयर किसकी बनी होती हैं? रॉक्स की बनी होती हैं। तो इसे हम क्या कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं बेड रॉक। क्या कहते हैं? बेड रॉक। तो ये हो जाएगा एट नंबर पे। अब आते हैं अपने नाइन नंबर पे, made up of many small broken pieces of rock larger than clay and smaller than sand. देखिए ये इसमें ऐसे छोटे छोटे रॉक के पीसेस होते हैं जो बहुत ही छोटे होते हैं, लेकिन ये क्ले के जो पीसेस होते हैं उनसे बड़े होते हैं, लेकिन सैंड की जो सैंड होता है आपका, सैंड से सैंड के जो पीसेस होते हैं उनसे छोटे होते हैं। मतलब कि क्ले के साइज से बड़े और इस सैंड से छोटे। तो ये कौन है? ठीक है, तो इन्हें हम कहते हैं सिल्ट। क्या कहते हैं? सिल्ट। ये आ जाएगा आपका नाइन नंबर पे। ठीक है, नाइन नंबर। ठीक है, अब देखिए एक ही आपके सामने बच रहा है, movement of rocks and soil by wind, water, people and animal. देखिए जब बहुत तेज़ आपकी आ, हवा चलती है तो होता क्या है कि जो मिट्टी होती है, ठीक है, अर्थ पे सबसे ऊपर वाली जो मिट्टी होती है वो क्या होती है, उड़ जाती है। ठीक है, एक जगह से दूसरे जगह चल जाती है। ठीक है, या मनुष्य के द्वारा चली जाती है, पीपुल के द्वारा चली जाती है, एनिमल के वजह से चली जाती है, या एनिमल के जो पैर होते हैं उन मिट्टियों पर पड़ते हैं तो मिट्टियाँ क्या होती हैं, अपनी जगह से डिस्प्लेस हो जाती हैं, कट जाती हैं। तो उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं इरोजन। क्या कहते हैं? इरोजन। तो ये आपका हो जाएगा टेन नंबर पे। तो दोस्त ये तो हो गया वीडियो, लेकिन साथ ही हम एक इन्फो बाइट्स दे रखा है उसे भी पढ़ेंगे।
देखिए इन्फोबाइट्स में क्या लिखा है, a small patch of soil just one square metre in area can hold a billion living things. देखिए एक स्क्वायर मीटर यानी कि एक मीटर इधर से, एक मीटर इधर से, एक मीटर इधर से और एक मीटर इधर से, अगर इतना मान लीजिए एक स्क्वायर मीटर है इसका एरिया, तो इसमें ये बता रहा है कि इसमें ये जो एरिया है इसमें बिलियन थिंग्स होते हैं, मिलियन बिलियंस थिंग्स, ठीक है। दीज इंक्लूड, देखिए इसमें इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है, इसी इतने एरिया में इंसेक्ट्स होते हैं, स्पाइडर्स होते हैं, वॉर्म्स मतलब केचुए होते हैं, सेंटीपीड्स होते हैं, सेंटीपीड्स को शायद गोजर कहते हैं, ठीक है, और यहाँ माइट्स होते हैं, फंगस होते हैं और tens of thousand of bacteria, और सबसे ज़्यादा यहाँ पे बैक्टीरिया होते हैं। तो मिला जुला के लगभग वन स्क्वायर मीटर एरिया में आपके क्या होते हैं, बिलियन से भी ज़्यादा चीज़ें होती हैं। तो दोस्त ये हो गया वीडियो, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड फाइनली वीडियो देखने के लिए thanks for watching Sudhir tutorials.